अभी मैं इस समय यहाँ पे हूँ, 80 किलोमीटर चल के आया हूँ। मैं और ये मेरा भाई अफजल, दोनों लोग हम लोग 80 किलोमीटर राइड करके आए हैं बाइक से। यहाँ पे हम लोग विरार में रहते हैं। Virar to Gate of India आप सर्च करेंगे मैप पे जाके तो आपको 80-85 किलोमीटर के आसपास दिखेगा ये डिस्टेंस। वहाँ से यहाँ आने तक के बीच में आप जितने भी अच्छे दिलकश बेहतरीन नज़ारे जो हैं, जो ये पहाड़ियों के बीच से रास्ते, ये समंदर और ये नदी, ये सारी चीज़ें जो भी हैं वो मैंने रिकॉर्ड किया है। और
A few moments later.
अभी मैं मीरा रोड से वीडियो कंटिन्यू प्ले कर रहा हूँ और फ़िलहाल मीरा रोड के काशीमीरा ब्रिज पर हूँ। और यहाँ से मैं आपको फास्ट फास्ट 2 मिनट में शॉर्ट वीडियोज़ में लेके चलता हूँ Gate of India, Taj hotel. आप मेरे साथ कंटिन्यू 2 मिनट तक बने रहे वीडियो में। मैं आपको ताज होटल और गेट ऑफ इंडिया लेके चलता हूँ और वहाँ से फिर वापसी में हाजी अली आएंगे और हाजी अली से फिर माहिम दरगाह। और ये सारे वीडियोज़ सिर्फ 5 मिनट के ही बनेंगे। आप 5 मिनट तक मेरे साथ वीडियो में कंटिन्यू बने रहें और आप बहुत आसानी से देख पाएंगे। और ये वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे है और ऊपर आप देख सकते हैं ये मेट्रो का ब्रिज है, Western express highway metro station. और इसके आगे आप Mumbai का सबसे बड़ा airport Chhatrapati Shivaji international airport, वो लेफ़्ट साइड में रहेगा। मैं उस साइड जाना नहीं है मुझे। ये जो आप होटल देख रहे हैं ये शायद 7 स्टार होटल है। I hope 7 star ही है, पर कंफर्म मुझे मालूम नहीं। और ये आप यहाँ से अब एंटर कर गए हैं Mumbai 1 में, यानी ये दादर के आगे का सीन है। ये Mumbai 1 लगता है, टॉप का Mumbai. और यहाँ से फिर अब हम लोग बस वो लास्ट सिग्नल आने वाला है, ये है वो लास्ट सिग्नल जहाँ से गेट ऑफ इंडिया के लिए मुड़ेंगे हम लोग। ये फ़िलहाल सिग्नल अभी बंद है और अब हो गया चालू। अब यहाँ से आपको सामने बिल्कुल डायरेक्ट गेट ऑफ इंडिया ही दिखेगा। ये रहा गेट ऑफ इंडिया, यहाँ से राइट मारेंगे हम लोग। और यहाँ पार्किंग अलाउड है ही नहीं बिल्कुल भी। आप देख सकते हैं ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं है, बगैर मास्क का कोई भी नहीं दिखता है। और ये सामने सबसे पहले आपको ओबराय होटल देखने को मिलेगा। ओबराय होटल ये आज से बहुत साल पहले मैंने सुना था, एक नाइट का 1 लाख रुपया चार्जेस है यहाँ ठहरने का। अभी फ़िलहाल कंफर्म क्या है कुछ आइडिया नहीं है अपने को। और ये आपका ताज होटल, यहाँ से मैं वापसी में भी आपको दिखा रहा हूँ। ये ताज होटल है ब्रिटिश के टाइम का, काफ़ी महंगा। एक चाय भी अगर पीनी हो तो आपको यहाँ ऑनलाइन बुक करना पड़ता है और वो 1000 रुपये से ऊपर की चाय रहती है एक कप। और यहाँ की सिक्योरिटी में कोई भी कमी आप नहीं पाएंगे। दोनों तरफ हमेशा पुलिस की बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी रहती हैं, बहुत सारे पुलिस वाले खड़े रहते हैं। और जो कसाब वाला मैटर हुआ था वो उसका ये काम पता नहीं उसी का है या कुछ नया बन रहा है, ये फ़िलहाल अभी चालू है।
अभी यहाँ हम लोग को कुछ वीडियोस भी शूट करने हैं, जो इससे पहले मैंने अपलोड किया है वो यहीं से हमने शूट किया। ये देखिए जैमर भी लगा हुआ है, ये पुलिस की गाड़ियाँ हैं और ये पार्किंग अलाउड है नहीं, लेकिन फ़िलहाल कुछ देर रुक कर आप फ़ोटोज़ वगैरह निकाल सकते हैं, वीडियोज़ वगैरह बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग भी यहीं रुके हैं, कुछ देर तक रुकेंगे, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ मैंने कुछ मराठी में आपसे कुछ बात करने की कोशिश की थी।
आहे. मी आशा करते की तुम्ही सर्व ठीकच असणार.
अब
आज एक.
इसके आगे हम लोग हाजी अली की तरफ निकल पड़े हैं और ये आप देख सकते हैं सामने जो दो सबसे खूबसूरत और सबसे ऊंची बिल्डिंग अगर कहें मुंबई की तो कोई बुरा नहीं होगा। और दूसरी बात ये कि अगर इसे आप हमारे इंडिया का और मुंबई का बुर्ज खलीफा कहें तो भी कोई बुरा नहीं होगा। ये देख सकते हैं काफ़ी शानदार दो बिल्डिंग। सो फाइनली हम लोग हाजी अली का सिग्नल क्रॉस कर चुके हैं और अब देखते हैं लेफ़्ट साइड में कहीं कोई जगह मिलती है पार्किंग की तो रुकते हैं। लेकिन ये काली पीली टैक्सियाँ लाइन से लगी हैं, यहाँ भी रुकना सही नहीं है। और ये जो बाउंड्री हमारे बगल में देख रहे हैं आप, इसके बारे में मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि ब्रिज का काम चालू है, ये कंस्ट्रक्शन का। और ये आपने बांद्रा से वर्ली तक सीलिंग जो ब्रिज बना हुआ है उस पर बाइक्स एंड ये बस ट्रक्स ये सब अलाउड नहीं है, सिर्फ उस पर यही फोर व्हीलर ही आती जाती हैं। मैं उसकी फ़ोटोज़ डिस्प्ले करता हूँ। और जो अभी फ़िलहाल प्लानिंग, फ्यूचर प्लानिंग चल रहा है, या जो लेफ़्ट साइड में बन रहा है अभी फ़िलहाल, उसकी भी डिस्प्ले कर रहा हूँ मैं फ़ोटोज़। वो आप इससे आसानी से समझ जाएंगे कि यहाँ जो ब्रिज बन रहा है वो कितना इम्पोर्टेंट कितना है, कितना हाई फाई और कितना आने वाले समय में वेरी VIP, double VIP दिखने वाला है। ये दुबई भी आप मेरे ख्याल से भूल जाएंगे, इतना अच्छा ये दिखने वाला है। आप यहाँ से मैं आपको सबसे पहले मुंबई का जो वर्ली सीलिंग है वो दिखाता हूँ। ये आपको डिस्प्ले हो रहा है यहाँ से, आप यहाँ से देख सकते हैं मुंबई वर्ली का ब्रिज और बगल में उसके ये फ़ोटोज़ प्लानिंग का जो इन फ्यूचर जो अभी फ़िलहाल लेफ़्ट साइड में, और वो हाजी अली रहा। बांद्रा से लेकर वर्ली तक ये सारे ब्रिज का काम चालू है, ऐसे ही इन फ्यूचर दिखने वाला है। सो फाइनली दोस्तों, ये ब्लॉग, ये वीडियोस आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें, लोगों में शेयर करें।
3 days later.